Vrishabha Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 19 April 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 19 April 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है सप्तमी, नक्षत्र है पुनर्वसु, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है सोमवार। मित्रों, आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के बावन मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के अड़तालीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे छप्पन मिनट अड़तालीस सेकंड का। महीना है चैत्र। आने वाले समय में शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के चौवन मिनट एम से बारह बज के पैंतालीस मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है तीन बज के इक्कीस मिनट पीएम से चार बज के बीस मिनट पीएम तक। आने वाले समय में राहु काल शुरू होता है सात बज के उनतीस मिनट एम से नौ बज के छः मिनट एम तक। दिशाशूल है पूरब दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके दाम्पत्य जीवन, आपके वैवाहिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके दाम्पत्य जीवन में, आपके वैवाहिक जीवन में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में जो आपके सहकर्मी हों, जो आपके कर्मचारी हों या जो आपके सीनियर हों, उन लोगों के साथ अपने संबंध को आपको मजबूत करने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में इन लोगों का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा।
मित्रों, आप में से जो भी जातक सामाजिक कार्य करता है तो आने वाले समय में जो आपके समाज में आपके दुश्मन है, आपके शत्रु हैं, उन लोगों के द्वारा आपको परेशान करने का प्रयास किया जाएगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, तो आने वाले समय में आपको अपने पढ़ाई लिखाई, अपने शिक्षा के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप इन बातों पर ध्यान देते हैं तो आपके पढ़ाई लिखाई में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून। आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानी कि टू। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको अपने इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, आने वाले समय में यदि आप अपने इष्ट देव की पूजा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें। धन्यवाद।